है आपका आपके अपने YouTube channel Veer build house में एक और नए वीडियो लेक्चर साथ। आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं बहुत ही छोटे साइज के प्लॉट में आप किस तरह से घर बना सकते हैं, ये हम आज के वीडियो में सीखेंगे और एक ड्राइंग देखेंगे जो कि अभी मैं आपके सामने एक्सप्लेन करने वाला हूं। अगर ये आपको लगता है कि शायद कहीं ना कहीं आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से फिट नहीं बैठता है तो इसमें बिल्कुल भी आप चिंता ना करें, क्योंकि ये क्लाइंट की रिक्वायरमेंट पर होती है। हमारे पास जो भी ड्राइंग है और जो भी मैं आप लोगों के सामने लेकर आता हूं। सबसे पहले 30 बाई 30 के प्लॉट साइज में ये देख लीजिए आप कि इसकी डायरेक्शन क्या है, यानी कि यहां से आपको दिखाई दे रहा है नॉर्थ, यानी हमारा जो है ईस्ट फेसिंग है, यानी पूर्वमुखी। ठीक है, हम बात करते हैं पोर्च की। ऑलरेडी ये ऐसी जगह में कि इनका बहुत सारा एरिया छूटा हुआ है, इसके कारण सिर्फ 30 बाई 30 में प्लानिंग की गई है। यहाँ पर पोर्च है जिसका साइज जो है अगर मैं आपको बता दूं तो ये एक्स्ट्रा है। इसका अगर हम जैसे साइज देखते हैं पोर्च का तो यहां से लेकर यहां तक आपको मिलता 19 फीट 7 इंच, और अगर मैं सिर्फ यहां से यहां तक की बात करूं तो ये हो जाता है 6 फीट 8 इंच। यहाँ पर कुछ एरिया छूटा हुआ है, अगर आप ये देखते हैं तो ये हो जाएगा हमारा 1 फीट 4 इंच। अगर यहां से यहां तक टोटल मिला लिया जाए तो 8 इंच और 4 इंच 1 फीट, यानी कि 2 फीट हो जाता है, और 6 8, तो यहां से यहां तक ऐसा 8 फीट हो जाता है, जो कि यहां पर आपको पूरा मेंशन मिलेगा। ठीक है, आपके डाउट पोर्च के क्लियर हो गए होंगे। अब हम बात करते हैं आगे, क्योंकि पोर्च जो है वो एक्स्ट्रा है। सीधे हम यहां से अंदर जाते हैं, हमारा हॉल जो है वो मिलता 20 फीट 6 इंच बाय 10 फीट का। अगर हम पोर्च की हॉल की बात करें तो हॉल से हमारी स्टेयर गई हुई है। अब स्टेयर जो है वो ऊपर की ओर गई हुई है, यहाँ से बीच में आपको यहाँ पर स्पेस देखने को मिलता है, जो कि स्लैब हाइट और टावर वगैरह के लिए डिजाइन के रूप में यहाँ पर बताया गया है। यहाँ से आप दूसरी ओर जा सकते हैं, साइड में जो जगह छूटी हुई है आपकी, यानी कि एग्जिस्टिंग हाउस में आप जा सकते हैं जो कि ऑलरेडी है। यहाँ पर आपका ये हो जाता है बैठक के लिए रूम, बैठक के हिसाब से यहाँ पर आपको डोर मिल जाता है, जिससे आप साइड वाले घर में या फिर साइड में कुछ गार्डन वगैरह में आसानी से जा सकते हैं। स्लैब हाइट आप यहाँ पर डबल रख सकते हैं, ये आपके ऊपर है, आप किस तरह से उसे रखना पसंद करेंगे। आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे, मैं सिर्फ इतने पोर्शन की अगर बात करूं तो यहाँ पर आपको एक बेडरूम मिलता है जिसका साइज है 12 फीट 6 इंच बाय 13 फीट 4 इंच का। आपको यहाँ पर येलो हो गया है तो शायद दिखाई ना दे, आप यहाँ से देखिए तो यहाँ पर 12 फीट 6 इंच बाय 13 फीट 4 इंच हो जाता है। यहाँ से आपको एक विंडो मिल जाती है। यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ड्रेसिंग रूम 5 फीट बाय 4.5 फीट का आपको मिल जाता है। टॉयलेट 7 फीट बाय 4.5 फीट की।
जहाँ से आपको यहाँ पर कुछ आप ड्रेसिंग वगैरह के हिसाब से आप अलमीरा फिट कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है क्योंकि ये सब आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। यहाँ पर आपको विंडो मिल जाती है। अब हम बात करें इस पोर्शन की, तो यहाँ पर तीन फीट वाइड पैसेज है, जो कि हमें अगर पीछे जाना है, पीछे भी हमारी जगह छोटी हुई है, तो वहां पर हम किस तरह से जाएंगे, तो आप कुछ इस तरीके से जा सकते हैं। यहाँ पर डोर मिल जाता है आपको। बात करेंगे तो ये मास्टर बेडरूम है 12 फीट 6 इंच बाय 13 फीट 4 इंच का। तो यहाँ से अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर ड्रेसिंग सेम 5 फीट बाय साढ़े चार फीट की, जो कि यहाँ पर भी सेम साइज था, और सात फीट बाय साढ़े चार का हमें टॉयलेट यहाँ पर भी मिल जाता है। इस हिसाब से हमारे जो दोनों हैं रूम वो हो जाते हैं मास्टर बेडरूम। बात करें हम तो यहाँ पर हॉल और हमें कुछ यहाँ से ऐसे 30 फीट बाय 30 फीट का पैसेज मिल जाता है। फ्रेंड्स आई होप इस वीडियो में आपको कोई डाउट नहीं होगा। अगर आपको फिर भी ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ डाउट है तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां पर हमें फॉलो करके हमसे बात भी कर सकते हैं इंस्टाग्राम वगैरह पे, अगर आपको ड्राइंग वगैरह बनवाना है तो। आई होप वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।